Invoice discounting क्या होता है, क्या आपको उसमें इन्वेस्ट करना चाहिए और अगर करना चाहिए तो उसके साथ कौन-कौन से रिस्क्स अटैच्ड हैं, जानेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, जब से मैंने पर्सनल फाइनेंस पे वीडियोस बनाने शुरू करे हैं, invoice discounting नामक एक ऐसी चीज है जो बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं। इतने सारे कमेंट्स आते हैं कि प्लीज invoice discounting पे एक वीडियो बना दीजिए, हमें बताइए कि ये अच्छी जगह है इन्वेस्ट करने के लिए कि नहीं। एंड Disclaimer, मैंने कभी invoice discounting में इन्वेस्ट नहीं किया है और जितना भी मैं जानता था शायद मैं कभी करता भी नहीं, लेकिन क्योंकि इतने सारे लोगों ने पूछना शुरू किया कि invoice discounting क्या होता है, करना चाहिए कि नहीं, I was like true to the concept of learning and understanding investing, क्यों ना मैं एक वीडियो बनाऊं, उसके चलते मैं कुछ नया सीखूंगा, आपको कुछ नया बता पाऊंगा and we will both benefit from this. तो इस वीडियो में invoice discounting की वो सारी बारीकियां जो जानना जरूरी है before you take a decision of whether to invest और not will be discussed. Specifically दो चीजें। सबसे पहला, invoice discounting होता भी क्या है, उसकी बुनियाद क्या है, which is the word invoice, and वो कैसे काम करता है। एंड दूसरा, invoice discounting में इन्वेस्ट करके आपको कैसे एक अच्छा रिटर्न मिल सकता है, लेकिन उसके साथ ही साथ कौन-कौन से रिस्क्स हैं जो जानने भी जरूरी हैं। Invoice discounting होता क्या है? Invoice discounting is invoice and discounting. Invoice मतलब एक बिल। अगर आप एक बिजनेस हैं और आपने एक बिजनेस के तहत किसी और बिजनेस के लिए कुछ काम किया हो तो आप एक बिल या एक इनवॉइस उनको देते हैं and that forms the basis for them to make a payment. तो invoice discounting का सबसे इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया जो होता है वो होता है इनवॉइस। एंड इसमें दो लोग शामिल होते हैं, एक जो इनवॉइस जनरेट करता है, मतलब एक ऐसा इंसान जिसको पेमेंट मिलने वाली है, और दूसरा जिसके नाम पर इनवॉइस जनरेट होता है, मतलब वो शख्स जो पेमेंट करने वाला है। ये दोनों बहुत जरूरी होते हैं क्योंकि invoice discounting जो इन्वेस्टिंग एसेट है वो इन दोनों को डिटर्म करती है, डिटर्म करती है, डिटर्मिन करती है कि क्या ये investment सेफ होगा और अगर सेफ होगा तो किस हद तक। जानेंगे, लेकिन उसके पहले इनवॉइस के फंडामेंटल को समझने की कोशिश करते हैं एक एग्जाम्पल के थ्रू। फर्ज करिए कि आप एक टी शर्ट मैन्युफैक्चरर हैं, आप टी शर्ट्स बनाते हैं एज अ बिजनेस, तो आप बिजनेस के रूप में दूसरे बिजनेसेस के लिए टी शर्ट्स बनाते हैं, नॉर्मल कंज्यूमर्स के जैसे नहीं। एंड आपका एक कस्टमर है अमेज़न। अब अमेज़न आपके पास आया और उन्होंने बोला, यार जो हमारे सारे लाखों डिलीवरी पार्टनर्स हैं ना हिंदुस्तान में, उन सबको हम एक नई टी शर्ट देना चाहते हैं, हम उन सब की टी शर्टें बदलना चाहते हैं। टी शर्टें रोडों पे चल रहे थे। I love how I use this Delhi English, somehow कहीं घुस जाती है। तो टी शर्ट्स बनाना चाहते हैं और उन्होंने आपको एक लाख टी शर्ट का ऑर्डर दिया है, एक लाख टी शर्ट्स। और उन्होंने बोला बहुत सारी नेगोशिएशन करके, क्योंकि अमेजॉन तो एक बहुत ही नेगोशिएटिंग टास्क मास्टर है, कि इन टी शर्ट्स के लिए हम आपको पाँच सौ रुपए देंगे। अब डोंट गो बाय कि ये पाँच सौ रुपए ज्यादा था कि नहीं, that's not the basis for this conversation. तो आपको एक ऑर्डर मिला है एक लाख टी शर्ट्स का फॉर फाइव हंड्रेड रुपीज पर टी शर्ट। तो जब आप ये टी शर्ट उनको डिलीवर करेंगे तो आप उनके लिए कितना बड़ा एक इनवॉइस बनाएंगे? एक लाख इंटू पाँच सौ रुपए, विच इज पाँच करोड़ रुपए, प्लस जीएसटी वगैरह वगैरह जो भी होगा। बट बेसिक जो आपको पैसा मिलेगा दैट विल बी एक लाख इंटू पाँच सौ, विच इज पाँच करोड़ रुपए। इस पूरे चीज को करने के लिए आपका खुद का भी खर्चा है एज अ बिजनेस। आपको रॉ मटेरियल खरीदने हैं, जो कि हो गया टिशन, टी शर्ट, टिशन, टी शर्ट का कपड़ा, उसके बटन, कोई प्रिंट विंट कराना है उसका खर्चा, वर्कर्स की सैलरी, बिजनेस चलाने का, फैक्ट्री चलाने का, मशीन चलाने का, जो वो सारे खर्चे, वो सब कुछ जोड़ जाड़ कर आपको पता चला है कि आपका जो एक्चुअल कॉस्ट है ना, वो बैठता है साढ़े तीन सौ रुपये। मतलब एक, एक लाख की टी शर्ट्स जनरेट करने के लिए आपको साढ़े तीन सौ रुपये खर्च करने पड़ेंगे। अब this is where a problem arises. आप हैं छोटे बिजनेस, आपका अभी तक जो बिजनेस है वो छोटे मोटे बिजनेसेस के लिए टी शर्ट्स बनाना था। अब आ गया सडनली एक बहुत बड़ा बिजनेस अमेजॉन के रूप में। उन्होंने आपको पांच करोड़ रुपए का एक ऑर्डर दे दिया है, लेकिन उस पांच करोड़ रुपए के ऑर्डर को डिलीवर करने के लिए आपको साढ़े तीन करोड़ खर्च करने पड़ेंगे अपने, which is the entire raw material, salary, कुछ भी और जो चलता है। And that is money you don't have. अब अगर आप एक छोटे बिजनेस हैं, आपको एक बैंक शायद लोन ना दे क्योंकि आपके पास कोई क्रेडिट हिस्ट्री नहीं है, शायद आप अभी-अभी पिछले छः बारह महीने में ही पैदा हुए या स्टार्ट किए थे, तो आपके पास कोई बेसिस नहीं है, या आप इतना ज़्यादा कभी बिजनेस किए ही नहीं है कि आपको इतना बड़ा लोन मिल जाए। So who do you go to? You go to people who can give you this loan. This loan which is called working capital loan. Working capital एक छोटे बिजनेस का सबसे फंडामेंटल कॉस्ट होता है, क्योंकि हमें पैसा शायद थोड़ी देर बाद मिलेगा, लेकिन उस चीज को मिलने के लिए हमें आज ही पैसा खर्च करना पड़ेगा। There is a deficit of cash inflow and outflow. इसके ओवर एंड अबव एक क्रेडिट पीरियड नामक चीज होती है। तो अमेजॉन क्योंकि एक बड़ी कंपनी है, वो बोलेगी कि जिस दिन आप हमें इनवॉइस देंगे या जो बिल है उसके बेसिस में हमें पेमेंट करनी होगी, जब भी आप वो प्रेजेंट करेंगे उसके 90 डेज बाद या एक्स डेज बाद, जो यूजली 90 डेज होता है, 60 टू 90 डेज, 90 डेज बाद हम आपको पेमेंट करेंगे। विच मीन्स आपको ना सिर्फ शुरू में ही पैसे खर्च करने हैं, आपको अब तीन महीने के लिए रुकना भी पड़ेगा for that money to come to your bank account. अब उस तीन महीने का भी खर्चा है, सैलरी है, बिजनेस चलाना है, ऑफिस चलाना है, मशीनें चलानी है, so on and so forth. This is working capital. एक ऐसा पैसा जो आपको चाहिए होता है, इसलिए नहीं क्योंकि आप लॉस मेकिंग कंपनी है, इसलिए क्योंकि आपका जो कैश है वो बाद में आएगा, लेकिन उसका खर्चा आपको आज ही करना पड़ेगा। Now invoice discounting came to help such businesses, और उन्होंने बोला कि अगर बैंक्स वर्किंग कैपिटल की प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर सकते तो क्या कोई और है जो कर सकता है? एंड then they realise कि बहुत सारे और लोग थे, एच एन आईज जिनके पास बहुत सारा पैसा होता है, high net worth individuals, N R Is जिनके पास बहुत पैसा होता है, so they could be there, institutional investors जो कि बैंक्स जितने बड़े नहीं हैं लेकिन तब भी लोगों को लेंड करते हैं। And they went with them with a very simple proposition जो अब हम एक्सेल शीट पे समझने और जानने की कोशिश करेंगे। एक्सेल एक्सेल खेलेंगे, <laughs> मजा आएगा। ओके, तो एक्सेल शीट पे जैसे आप देख सकते हैं, हमने स्टार्ट किया कि यूनिट्स थे एक लाख, सेलिंग प्राइस था पाँच सौ रुपये, कॉस्ट प्राइस था साढ़े तीन सौ। मतलब जो हम इनवॉइस देंगे अमेजॉन को वो हम देंगे पाँच करोड़ रुपए का, हमारा खर्चा है इसमें साढ़े तीन करोड़, हमारा मार्जिन मतलब 43%। ये कैसे है? साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन करोड़ जो हमारा खर्चा है उसके ऊपर हमने कितने कमाए? डेढ़ करोड़ रुपए, विच इज पांच माइनस साढ़े तीन, तो दैट रेशियो इज 43%। अब आपको ये साढ़े तीन करोड़ चाहिए या शायद ये पांच करोड़ ही चाहिए, बिकॉज आपके कुछ और भी खर्चे थे व्हाट एवर द केस में भी। अब कोई इंसान आपको ये क्यों दे? क्योंकि आप उनको इस वैल्यू पे एक डिस्काउंट देंगे, which is why the term invoice discounting. आप जो इनवॉइस लेके आए हैं that forms the basis for someone to give you a discount. तो आप किसी के पास जाएंगे, वो एक इन्वेस्टर हो सकता है, और उससे बोलेंगे मेरे पास एक पांच करोड़ रुपए का इनवॉइस है, एक ऐसे इंसान से जो कि बहुत रिस्पेक्टेड है, बहुत रिप्यूटेड है, बहुत ट्रस्टवर्दी है, तो पैसे तो बेशक आएंगे ही आएंगे, लेकिन नब्बे दिन बाद आएंगे। तो अगर आप मुझे ये पांच करोड़ रुपए आज ही दे दें विद अ डिस्काउंट जो मैं आपको दूंगा, then you will after 90 days get the full पांच crore while I will get a discounted outcome of this पांच करोड़ आज ही। Let's use this with numbers. तो हम बोलते हैं मैं पांच परसेंट का डिस्काउंट देने के लिए तैयार हूं, तो मैं आपको इस पांच करोड़ के इनवॉइस को चार करोड़ पचहत्तर लाख में आपको देने के लिए तैयार हूं, which means a 25 lakh rupee का डिस्काउंट। एंड क्योंकि आप वो करेंगे, आपका अब नया मार्जिन कितना हो गया? आपको अब पांच करोड़ तो नहीं मिलेंगे, आपको मिलेंगे चार करोड़ पचहत्तर लाख रुपए। तो आपका कॉस्ट तो साढ़े तीन करोड़ ही है, लेकिन अब आपने डेढ़ करोड़ नहीं कमाया, एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमाया, which means your margin now goes from 43% to 36% as a t-shirt manufacturer. T-shirt manufacturer, T-shirt manufacturer, T-shirt manufacturer. <laughs> तो you are like, चलता है, 36% मेरे लिए काफी है, अगर मुझे डेढ़ करोड़ की जगह एक करोड़ पच्चीस लाख ही मिलेगा मुनाफा, लेकिन ये पैसा मुझे आज ही मिल जाए, I am willing to do that, which is why as a business you will even offer this discount to someone. आप समझते हैं कि जिसने ये खरीदा उसके लिए ये कैसे काम करेगा। इनवॉइस आपको 90 दिन बाद पैसा देगा, तो मतलब 90 दिन में आपने 5% कमाया है ऑफ अ सर्टन वैल्यू। तो अगर आप इसको एक्सट्रापोलेट करके ईयरली रिटर्न कमाएंगे या कैलकुलेट करेंगे, which is how we measure what is the return, right? हम बोलते हैं कि स्टॉक्स हमें एक एक्स परसेंट रिटर्न देता है, सोना हमें एक्स परसेंट रिटर्न देता है, वो हमेशा साल के बेसिस पे होता है। क्योंकि ये सिर्फ 90 दिन का investment है तो इसका हमें साल का investment निकालना पड़ेगा, and that will come to 20%, which is 365 into जो आपका 5% था डिवाइडेड बाय जो आपका 90 दिन है, तो मोटा मोटा 20% आता है। इसमें से अगर मैं एक platform, which is the new entity now that has emerged into the scheme, मैं बोलता हूं कि मेरा काम था ये इस इनवॉइस को ढूंढकर आपके सामने लाना, which means एक बिजनेस है जिसको अमेजॉन से इनवॉइस मिला है, एक ऐसा इनवॉइस है जो अमेजॉन को पे करना है, मेरा काम था इस इनवॉइस को ढूंढकर आपके सामने रखना। एंड टू डू दैट, जो ये 20 टका हम कमाएंगे उसमें से मैं आपको 15% दूंगा और खुद रखूंगा 5%, which means I will give you 15% return on this asset, which is great, right? क्योंकि ये फिक्स्ड है, इसमें कोई वॉलेटिलिटी नहीं है, इसमें कोई ऊंच नीच नहीं है as happens in the stock market. This is like आप अपना पैसा डालिए और आपको ऑन एनुअल बेसिस 15% का रिटर्न मिलेगा। I will tell you how it is not in the actual terms, which is a slight problem with this, लेकिन 15% का आपको रिटर्न मिलेगा, which is great. And मैं जो प्लेटफॉर्म हूं मैं 5% रखूंगा, which is what my fee is to do this hard work of finding the invoice. And अगर आप इसको करेंगे तो 90 दिन में आप कितना कमाएंगे? क्योंकि साल में आप 15% कमा रहे हैं तो 90 दिन में आप कमाएंगे अराउंड 3.7% और प्लेटफॉर्म कमाएगा अराउंड 1.2%। This is the actual absolute return. क्यों? क्योंकि आप साल के लिए पैसा नहीं डाल रहे हैं, आप सिर्फ 90 दिनों के लिए पैसा डाल रहे हैं। So how does it work? पहले इनवॉइस में थी तीन पार्टीज, इनवॉइस, वो इनवॉइस किसने जनरेट किया मतलब किसको पैसा मिलेगा, और वो इनवॉइस किस नाम पे बना है मतलब किसको पैसा देना है।
और जिसको ये इनवॉइस से पैसा मिलना था उसने बोला कि मुझे पैसा चाहिए आज, पैसा मिलेगा 90 दिन बाद, तो मैं 5% का एक डिस्काउंट देने के लिए तैयार हूं on this invoice, hence the name invoice discounting. क्या कोई ऐसा इंसान है जो खरीदने के लिए तैयार है? And they didn't have a way of finding this. तो पहले वो एच एन आईज को, एन आर आईज को, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स को बेचते थे, लेकिन अब प्लेटफॉर्म्स आ गए हैं जहां these invoices will be listed. तो आप एज अ रिटेल इन्वेस्टर, मैं एज अ रिटेल इन्वेस्टर इस प्लेटफॉर्म पे जा सकता हूं और देख सकता हूं कि एक कंपनी है warikoo गारमेंट्स के नाम से, जिसने एक इनवॉइस जनरेट किया है अमेजॉन के नाम पर फॉर 5 करोड़ रुपीस, जो कि 90 दिन में पेएबल है, और वो इस डिस्काउंट को, वो इस इनवॉइस को 4 करोड़ 75 लाख में बेचने के लिए तैयार है। Now if I have that money as a retail investor, मैं बोलता हूं ठीक है, आप 4 करोड़ 75 लाख रुपए मुझसे ले लीजिए, 90 दिन बाद यही 4 करोड़ 75 लाख रुपए 5 करोड़ बन जाएंगे, which means in just 90 days I will earn 25 lakh rupees. लेकिन ये इनवॉइस मुझे पता भी कैसे चलेगा एग्जिस्ट करता है कि नहीं? The platform does it for me. तो एक फोर्थ एंटिटी इसमें घुस जाती है, which is all the invoice discounting platforms. वो प्लेटफॉर्म जैसे kredx हो गया, tradecred हो गया, जो ये सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, इनका काम है legitimate, bonafide, accurate, legally proven invoices ढूंढ कर लिस्ट करना, and then let you decide कि आप उसके किन से इनवॉइस में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, कितने अमाउंट के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं। Typically the investing amount starts from a few lakhs, 3 से 5 लाख रुपए यूजुअली मिनिमम अमाउंट होता है, आप सिर्फ 10,000 रुपए नहीं डाल सकते या so on and so forth. To give you an example, अगर आप 5 लाख रुपए डालते हैं, इसी एग्जाम्पल पे जो हम देख रहे थे, तो आपको 90 दिन बाद 5,18,500 रुपए मिलेंगे, which means in 90 days you would have earned around 18,500 rupees as interest income, जो कि आपके अदर इनकम में जाकर आपकी टैक्स कैटेगरी में आपके टैक्स स्लैब के हिसाब से डिडक्ट होगा from a capital gains perspective, but वो अलग कॉन्वर्सेशन है। इसमें रिस्क्स क्या इन्वॉल्व हैं और इसकी खामियां क्या हैं, इसके पॉजिटिव्स क्या हैं। Let's start with the positives because that's the right thing. सबसे बड़ा positive, it is fixed return. मतलब आपको सोचना नहीं है कि ये ऊपर नीचे होगा कि नहीं होगा। 90 दिन बाद जितना रिटर्न उस प्लेटफॉर्म ने आपको प्रॉमिस किया है आपको मिलेगा, that is fixed. Number 2, it is short term. इसका मतलब ये कि आपको 90 दिन के अंदर ही, यूजुअली 60 टू 90 डेज के अंदर अंदर ही आपका पूरा पैसा वापस मिल जाएगा। So if you want to make any investment in a short term asset, this is the best asset to make an investment in. लेकिन इसकी खामियां क्या हैं? सबसे पहला, the biggest one is credit risk. Credit risk का मतलब खुदा ना खास्ता कुछ भी ऐसा हो जाए कि जो सामने वाला इंसान है जिसके नाम पर इनवॉइस था वो पेमेंट नहीं चुका पाएगा, तो आपका पैसा गया। Which is why it becomes very important कि इनवॉइस जिसके नाम में है वो रिस्पेक्टेड हो, रिप्यूटेड हो, आप उस पर भरोसा कर सकते हैं। मैंने अमेजॉन का नाम सिर्फ रैंडमली नहीं लिया, मैंने इसलिए लिया क्योंकि अमेजॉन एक ऐसी कंपनी है जो अपनी पेमेंट्स टाइम पे करती है एंड बेशक करती है। So you would want to have an invoice that you invest in जो किसी ऐसी कंपनी के नाम पे रेज हुआ है जिसमें कोई क्रेडिट रिस्क ना हो। Number one. Number two, dispute risk. Dispute risk का मतलब अंकुर गारमेंट्स ने टी शर्ट अमेजॉन को डाल दी, लेकिन उन टी शर्ट्स में कुछ खामियां निकली, तो अमेजॉन ने बोला डिस्प्यूट हो गया है, मैं पेमेंट नहीं करूंगा। Now how do you take care of that? इसीलिए the second thing which is जिसने इनवॉइस रेज किया है, जो कंपनी है जिसके इनवॉइस पर आप बेसिकली खरीद कर उसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, वो भी रिप्यूटेड होनी चाहिए। रैंडम कंपनी नहीं हो सकती, क्योंकि अगर अंकुर गारमेंट्स का आपने कभी नाम नहीं सुना है, उसकी कोई हिस्ट्री नहीं है, उन्होंने घटिया टी शर्ट्स बना दी, तो आपका पैसा अटक सकता है and that is something that you would not want. Third, insolvency risk. मतलब कुछ ऐसा हो जाए दुनिया में इन दो कंपनीज के साथ जिसकी वजह से वो एग्जिस्ट ही ना करें, पैसे देने के लेवल पे ही ना हो, तो आपका पैसा फिर से अटक गया। Which is why this asset is risky. और कम से कम मैं पर्सनली इसमें इन्वेस्ट नहीं करता हूं, क्योंकि शॉर्ट टर्म 90 डेज में मुझे इतना ज्यादा कुछ फिनोमिनल इंटरेस्ट नहीं मिलता फ्रॉम एन एब्सोल्यूट अमाउंट जहां मैं अपने इस पैसे को इस रिस्क पे डालूं। फॉर एग्जाम्पल, 5 लाख रुपए डालने के बाद भी मुझे सिर्फ 18,500 रुपए ही मिलते हैं। अब 18,500 रुपए कमाने के लिए मैं इतना रिस्क नहीं लेना चाहता। दैट्स पर्सनली माय अप्रोच। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आप वो ना करें। If you are young, if you have just started investing, I would much rather be extremely happy कि आप long term assets में invest करें। वो एसेट्स जहां आप एक डिसिप्लिन मैनर में इन्वेस्ट कर रहे हैं, वो एसेट्स जहां आपको पता है कि लंबे टाइम पर कंपाउंडिंग के पावर पर आप पैसे कमाएंगे। लेकिन अगर आप बहुत ऑलरेडी ऐसी इन्वेस्टमेंट्स कर चुके हैं, you have a big corpus of equities, of US markets, maybe a little bit of crypto, maybe a little bit of real estate, maybe a little bit of gold, hopefully no fixed <laughs> deposits, then invoice discounting could be a great asset for you to park your money for a short-term period. And, and मेरा सुझाव यही रहेगा कि अगर आपके पास एक्सेस पैसा है और आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टिंग चाहते हैं तो invoice discounting could be a great way for you to explore. लेकिन अगर आपने अभी-अभी शुरुआत करी है एंड आप कॉर्पस पे नहीं बैठे हैं लेकिन मंथली अपना इन्वेस्ट करना चाहते हैं, then this may not be the right asset for you. बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जो आप invoice discounting के इनवॉइसेस को डिस्कवर करने के लिए यूज कर सकते हैं। kredx का मैंने नाम सुना है, tradecred का मैंने नाम सुना है, और किसी का नाम सुना नहीं है तो I am really sorry if I am not naming anyone. ये कोई भी प्रमोटेड पोस्ट नहीं है, कोई इंटेंशन नहीं था किसी को हाँ में हाँ मिलाना एंड किसी को ना मेंशन करना। Please go out and explore कौन कौन से invoicing discounting प्लेटफॉर्म्स हैं, invoice discounting प्लेटफॉर्म्स हैं जिसको आप यूज कर सकते हैं to invest in it, and if it works for you, I will be more than happy for you.
कोई भी और शक, कोई भी और सवाल invoice discounting के ऊपर तो प्लीज कमेंट सेक्शन में पूछना ना भूलें। ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को एक वीडियो हर हफ्ते, वेल तीन वीडियो हर हफ्ते। सब्सक्राइब करें ताकि आप उन वीडियोस के बारे में जान पाएं जब भी वो लाइव जाते हैं। This is Ankur Warikoo signing off. Subscribe करना ना भूलें। हर हफ्ते मैं पर्सनल फाइनेंस, स्टार्टअप और करियर एंड एजुकेशन पे वीडियोस बनाता हूं, तो अगर आप सब्सक्राइब करेंगे आप नोटिफाइड होंगे जब भी एक नया वीडियो आएगा।